दोस्तों, स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं मानसून 2019 के ताज़ा अपडेट की। दोस्तों, मानसून 2019 को लेकर ताज़ा अपडेट जारी हो चुका है और केरल के बाद इन क्षेत्रों में दस्तक दे चुका है मानसून। साथ ही कहाँ तक पहुंचा है मानसून, आइए जान लेते हैं लेटेस्ट मानसूनी अपडेट को विस्तार से। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहे आप देश की सभी कैटेगरी के अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। चलते हैं फटाफट अपडेट की ओर, जान लेते हैं क्या मानसून को लेकर ताज़ा लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों, केरल के बाद अब इन जगहों पर पहुंचा मानसून, मौसम विभाग ने दी भारी बारिश की चेतावनी। दक्षिण पश्चिम मानसून अब तेजी से देश में सक्रिय हो रहा है। हालांकि मानसून जो है प्रभावित कहीं न कहीं हुआ है चक्रवाती तूफान वायु से, परंतु फिर भी धीरे धीरे वह उसके लिए अनुकूल परिस्थितियां बन रही है और फिर से सक्रिय हो रहा है। केरल के बाद अब मानसून की बारिश उत्तर पूर्व भारत के राज्य मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड में शुरू हो गई है। दक्षिण पश्चिम मानसून अब तेजी से देश में सक्रिय हो रहा है। केरल के बाद अब मानसून की बारिश उत्तर पूर्व भारत के राज्य मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड में शुरू हो गई है। भारतीय मौसम विभाग की ओर से जारी गए बुलेट किए गए बुलेटिन में बताया गया है कि नॉर्थ ईस्ट के अलावा गोवा, कोंकण, तमिलनाडु, गुजरात, जम्मू कश्मीर, गुजरात और महाराष्ट्र में तटीय इलाकों में ज़्यादा से बहुत ज़्यादा heat to wave heavy rainfall बारिश का अनुमान है। आपको बता दें कि अरब सागर में हवा के कम दबाव की स्थिति गहराने के कारण उत्पन्न चक्रवाती तूफान वायु महाराष्ट्र से उत्तर में जो है गुजरात की ओर बढ़ रहा है। मौसम विभाग के जारी बुलेटिन के अनुसार समुद्र सतह से वायु के कम दबाव का क्षेत्र तेजी से बनने के कारण वायु के 13 जून को गुजरात में तटीय इलाकों पोरबंदर और कच्छ क्षेत्र में पहुंचने की संभावनाएं थी, परंतु तूफान अपना मार्ग बदल लिया है और फिर भी इन क्षेत्रों में बारिश का अलर्ट जारी है। उत्तर भारत में मानसून को लेकर सता रही है चिंता। दोस्तों, भीषण गर्मी की मार झेल रहे उत्तर भारत के लोगों को मानसून की बारिश के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। भारतीय मौसम विभाग की ओर से जारी चेतावनी के अनुसार मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चक्रवाती तूफान वायु ने मानसूनी हवाओं को लेकर चिंताएं बढ़ा दी है। दरअसल कई मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि वायु तूफानी मानसून बादलों को उड़ा सकता है। मतलब साफ है कि अगर मानसूनी बादल नहीं ठहरे तो बादल भी नहीं बरसेंगे और बादल नहीं बरसे तो उत्तर भारत में सूखे की स्थिति फिर से पैदा हो सकती है। अगर ऐसा होता है तो पूरे मैदानी इलाकों में किसानों की टेंशन और बढ़ जाएगी, क्योंकि खेती बाड़ी के लिए मानसून की बारिश का काफ़ी कुछ निर्भर करता है। वैसे तो मानसून पहले से ही देरी से चल रहा है, लेकिन अगर ये 80 से 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने वाली हवाओं के चक्रवात की चपेट में आ जाता है तो निसंदेह बहुत नुकसान उठाना पड़ सकता है देश के वासियों को। तो दोस्तों, फिलहाल जो है अभी फ़िलहाल तो दूर है मानसून, परंतु यदि इसी प्रकार चक्रवाती तूफान सक्रिय रहा आगे आने वाले समय में भी तो निसंदेह यह प्रभावित करेगा मानसून को और यह मानसून को धीमा कर सकता है या फिर उसके सिस्टम को ख़राब कर सकता है। तो सर लेटेस्ट अपडेट मानसून को लेकर हमने जाना कहाँ तक है मानसून, कहाँ हुआ अलर्ट जारी भारी बारिश का और क्या हाल है तूफान के। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Namaste india. दोस्तों वीडियो को और इस शेयर करें ताकि सब लोग जान सके लेटेस्ट अपडेट को और सावधान सतर्क रह सके।